नमस्कार दोस्तों, मंत्री विधायक सहित तीन नेता कांग्रेस में शामिल हुए हैं। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले ही भारतीय जनता पार्टी को यह तगड़ा झटका लगा है। उत्तराखंड भारतीय जनता पार्टी सरकार में शामिल दिग्गज मंत्री ने पार्टी से इस्तीफा देकर कांग्रेस का दामन थाम लिया है। बता दें, कुछ ही महीनों बाद उत्तराखंड सहित पाँच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव से पहले ही सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी को उन्हीं के नेताओं ने बड़ा झटका दिया है। उत्तराखंड सरकार के कैबिनेट मंत्री यशपाल आर्य और विधायक संजीव आर्य भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। बता दें, यशपाल आर्य वर्तमान में उत्तराखंड सरकार में मंत्री थे और उनके पास छह विभाग थे, जबकि संजीव आर्य जो कि विधायक हैं, वह यशपाल आर्य के बेटे हैं। यशपाल आर्य बाजपुर और उनके बेटे संजीव आर्य नैनीताल सीट से विधायक हैं। राहुल गांधी से मुलाकात करने के बाद मंत्री यशपाल अपने विधायक बेटे संजीव आर्य सहित कांग्रेस में शामिल हुए। इन दोनों दिग्गज नेताओं को सदस्यता दिलाने के लिए कांग्रेस दफ्तर में कांग्रेस संगठन मंत्री केसी वेणुगोपाल, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल, पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत और कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला सहित तमाम नेता मौजूद रहे। इन सब की मौजूदगी में इन दोनों दिग्गज नेताओं को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई गई। बता दें, यशपाल आर्य और उनके विधायक बेटे संजीव 2017 में कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे और BJP की सरकार बनने के बाद यशपाल को तोहफे देते हुए उन्हें कैबिनेट मंत्री भी बनाया गया था। अब ये दोनों नेता कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। शामिल कराते हुए कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि यशपाल आर्य किसी पहचान के मोहताज नहीं है। लंबे समय तक वे कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष रहे। इसके अलावा छह बार यशपाल विधायक रहे। राहुल गांधी से मिलकर यशपाल आर्य और संजीव आर्य ने कांग्रेस की सरकार का गठन करने का संकल्प लिया है। बता दें कि यशपाल आर्य कुछ महीनों पहले उनके नाराज होने की खबरें सामने आई थी। उस वक्त उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आर्य से मुलाकात कर उन्हें मनाने की भी कोशिश की थी। हालांकि वो मनाने में नाकाम रहे और आज यशपाल आर्य अपने विधायक बेटे संजीव आर्य के साथ कांग्रेस में शामिल हो गए।